भारतिये जनता पार्टी के राजेसवा सांसद सुब्रेमन्यम सौमी का एक ट्विट टिर्केन सरकार के लिए चिंता बढ़ाता जा रहा है सौमी ने हाली में मालदीब को लेकर ऐसा ट्विट किया जिसे भारत का पुराना साथी खपा हो गया इस बीच मालदीब के विदेश सरकार अहमा शरीर ने भारतिये हाई कमिशन अखिलेश मिश्रा को भी रविवार को समन किया अंग्रेजी एक बाद इंडिन एक्सप्रेस के अनुसार मालदीब के विदेश सरकार ने सौमी के ट्विट पर अपनी नाराजगी व्यक्त की इसके अलावा अधिकारिक तोर पर भी मालदीब की सरकार ने भारतिये सरकार के आगे बयान पर चिंता व्यक्ती है और इसे चौकाने वाला बताया है आपको बता दें कि 24 अगस्ट को सौमी ने ट्यूट किया था कि अगर मालदीब में चुनाओ के दोरा अंगरबड़ी होती है तो भारत को हमला बोल दना चाहिए सौमी ने इस बयान पर भारत सरकार से किसी तरह की टिपनी करने का इंकार किया है सरकार की और से कहा गया था कि वह इसके नीजी विचार हैं ऐसे में वह कुछ भी कहने पर रोप लगा सकते हैं